Virat Kohli और Jos Buttler white ball format की दो कमाल के बैटर्स। 6 अप्रैल को क्रिकेट फैंस को इन दोनों के ही बल्ले से शतक देखने को मिला। हालांकि जीत बटलर की टीम को मिली। राजस्थान रॉयल्स ने रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु द्वारा दिए गए एक सौ चौरासी के टारगेट को 5 गेंद रहते ही चेस कर लिया और साथ ही ये चेस एकदम धोनी स्टाइल किया। बटलर ने सिक्स मार मैच फिनिश करते हुए अपनी सेंचुरी पूरी की। आपको बताएं, बटलर को खुद भी उम्मीद नहीं थी कि ये गेंद बाउंड्री पार पहुंच जाएगी और उनका शतक पूरा हो जाएगा। इस बारे में ब्रॉडकास्टर से बात करते हुए बटलर बोले, वहां तो लक था, शॉट इतने अच्छे से टाइम नहीं किया था, वो बाउंड्री पार चली गई। इस जीत से खुश हूँ। चाहे आपने कितने भी समय से गेम खेला हो, आपको फिर भी वो चिंता और तनाव होता है। दिमाग एक शक्तिशाली चीज है, बस लगे रहो, कड़ी मेहनत करते रहो और राह में आपको थोड़े से लक की भी जरूरत होती है। एक पॉइंट पर सब ठीक होगा और कई बार आपको खुद से ये कहना होता है कि सब कुछ ठीक होगा। पिछले गेम में मैंने बस 13 रन बनाए थे, लेकिन मुझे वहां अच्छा लगा था। साउथ अफ्रीका में मेरा टूर्नामेंट अच्छा गुजरा था। मुझे ऐसा लगता था कि मुझे बस एक इनिंग्स की ज़रूरत है सब कुछ सही करने के लिए। हमने सीजन की शुरुआत अच्छे तरीके से की। हम 3 सीजन से साथ हैं, हम अच्छी चीज़ कर रहे हैं, लेकिन हमें कड़ी मेहनत करते रहने और गति बनाए रखने की ज़रूरत है। बटलर की इस पारी की तारीफ कप्तान Sanju Samson ने भी की। वो बोले, ये सिर्फ वक्त की बात थी, अगर वो पावर प्ले खेल जाते हैं और अगर वो हिट करते हैं, उनके लिए बहुत खुश हूँ और टीम के लिए भी बहुत खुश हूँ। साथ में मैच का जिक्र करते संजू बोले, ड्यू और हमारी बैटिंग को देखते हुए 190 रन से नीचे कुछ भी चेस करने के लिए एक अच्छा स्कोर था। टचवुड, कुछ गेम ही बीते हैं, हम अच्छा कर रहे हैं। 4 दिन के लिए ऑफ ने प्लेयर्स को रिकवर, रेस्ट, ट्रेन और अगले गेम के लिए चार्ज्ड अप होकर आने का मौका दिया। बॉलिंग हमारी 10 में से 9 रही और बैटिंग 8.7। अब अंत में आपको मैच का हाल भी बता देते हैं। राजस्थान के कप्तान Sanju Samson ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। विराट और फाफ ने टीम के लिए सबसे ज्यादा रन बनाए। विराट ने 113 रन की नॉट आउट पारी खेली और फाफ ने 44 रन का योगदान दिया। टीम डेथ ओवर्स में चार्ज नहीं कर पाई और 20 ओवर्स में कुल एक सौ तिरासी रन ही बना पाई। जवाब में राजस्थान का पहला विकेट पहले ही ओवर में गिर गया। इसके बाद Sanju Samson और Jos Buttler ने अटैक करना शुरू किया। संजू ने 69 रन की शानदार पारी खेली। राजस्थान ने ये मैच 6 विकेट से अपने नाम किया। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए Lallantop SPORTS। शुक्रिया।